ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है managementmethods&techniques। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, जहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं managementmethods&techniques। सबसे पहली चीज़ भाई, managementmethods&techniques में किस किस चीज़ों पे सवाल आए हैं, तो एक तो मैनेजमेंट पे ही आपको सवाल आया हुआ है कि भाई डिफाइन करो कि मैनेजमेंट क्या होता है। उसके अलावा managementmethods&techniques पे आपको सवाल आ जाता है कि सबसे पहली चीज़ इन्यूमरेट करो अलग अलग managementmethods&techniques। तो इन्यूमरेट में आपको आ जाता है कि बिहेवियरल साइंस वाली इन्यूमरेट करो, या फिर आपको सवाल आ जाता है कि भाई क्वांटिटेटिव मेथड्स जो है उनको इन्यूमरेट करो, वो भी आया हुआ है। उसके अलावा उसके अंदर भी सवाल आए हुए हैं कि बिहेवियरल साइंस वाले जो मेथड्स हैं मैनेजमेंट मेथड्स, उनके बारे में बताओ। उसके बाद क्वांटिटेटिव के अंदर भी आपको शॉर्ट नोट आए हैं, costbenefitanalysis पे आपको शॉर्ट नोट आया हुआ है, costeffectiveanalysis पे आपको शॉर्ट नोट आया हुआ है। इनफैक्ट इनके डिफरेंस पे भी सवाल आता है, तो वो हम अलग से जो पाँचवें नंबर पे इसके बाद वाला टॉपिक करेंगे उसमें देखेंगे। networkanalysis पे भी आपको शॉर्ट नोट आया हुआ है और उसके अंदर pert और cpm पे भी आपको शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है, और कई बार आपको ड्रॉ करने के लिए बोल देते हैं, pert या सी pert ड्रॉ करके दिखाओ या networkanalysis ड्रॉ करके दिखाओ। तो इतने सवाल हमको आए हुए हैं। ठीक, तो शुरू करते हैं managementmethods&techniques। सबसे पहली चीज़ कि भाई मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है। मैनेजमेंट का मतलब होता है जो भी आपके पास रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज याद है हमने क्या कहा था, रिसोर्सेज में आता है money, man power and time, ये तीन चीज़ मिलके रिसोर्सेज बनाते हैं। तो आप अपने रिसोर्सेज का बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सको, जिससे कि जो भी आपका एंड ऑब्जेक्टिव है उस तक आप पहुंच सको, उसके लिए हम मैनेजमेंट करते हैं। मैनेजमेंट का मतलब क्या है कि आप अपने रिसोर्सेज का अच्छे से इस्तेमाल कर सको, जिससे कि आप अपने ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल कर पाओ। अब, अब ये मैनेजमेंट किस किन किन चीज़ों पे हम नॉर्मली, हम जब आप PSM में पढ़ रहे हैं तो हेल्थ सर्विसेज या हेल्थ प्लानिंग प्लानिंग्स करते हैं या प्रोग्राम्स होते हैं, उनके लिए हम उन प्रोग्राम्स को या सर्विसेज को मैनेज करते हैं। तो उस उन प्रोग्राम्स के लिए जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसके हिसाब से उन प्रोग्राम्स का ऑब्जेक्टिव को आपने कितना फुलफिल किया, उसके लिए मैनेजमेंट ज़रूरी होता है। तो चार बेसिक एक्टिविटीज़ होती हैं मैनेजमेंट में। सबसे पहले आप प्लानिंग करते हो, उसके बाद उसको और अच्छे से ऑर्गेनाइज करते हो, फिर लोगों से कम्युनिकेट करते हो और फिर चीज़ों को कंट्रोल करते हो। ये चार बेसिक एक्टिविटीज़ है मैनेजमेंट की।
सबसे पहली चीज़ है प्लानिंग। प्लानिंग का मतलब क्या होता है? प्लानिंग का मतलब होता है क्या करना चाहते हो आप, कौन सी सर्विस शुरू करना चाहते हो, उसको कैसे करोगे। फिर आता है आपने डिसाइड कर लिया कि आप क्या करना चाहते हो, कौन सी सर्विस देना चाहते हो। फिर आता है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब आपने जब डिसाइड कर लिया कि ये सर्विस देना चाहते हो तो आप एक पूरा फ्रेमवर्क बनाते हो कि ये ये चीज़ें हम इस हिसाब से करेंगे, तो आपने चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर लिया। फिर लोगों से कम्युनिकेट करना, कम्युनिकेट करने के लिए सबसे पहले तो आप स्टाफिंग करते हो, दैट इज़ स्टाफ को रिक्रूट करते हो कि इन इन लोगों को हम काम पे करेंगे, रखेंगे। फिर उनको डायरेक्ट करते हो, उनको इंस्ट्रक्शंस देते हो कि भाई क्या कैसे करना है। उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ क्या है, आप लोगों को मोटिवेट करते हो कि कैसे वो अपने काम को करें, दैट इज़ कम्युनिकेटिंग. सबसे आखिरी में आता है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग का मतलब आपने प्लान बना लिया कि आपको क्या करना है, आपने फ्रेमवर्क बना के ऑर्गेनाइज कर ली चीज़ें, उसके बाद आप आपने लोगों से कम्युनिकेट कर लिया, स्टाफ रख लिया, उनको डायरेक्ट कर दिया। अब जब सब कुछ हो रहा है तो आप समय समय पे रिव्यू करते रहो, जैसा आपने सोचा था वैसा चल रहा है कि नहीं, और बजटिंग भी करते रहो कि भाई जितना पैसा लग रहा है उसके हिसाब से आपको सब कुछ मिल रहा है कि नहीं। इन शॉर्ट, इस कंट्रोलिंग का मतलब होता है कि वर्क प्रोग्रेस जो हो रही है आपकी, उसको चेक करते रहो कि सब कुछ सही हो रहा है कि नहीं। ठीक, तो ये होती हैं आपकी चार basic activities: planning, organising, communicating, communicating के अंदर ही स्टाफिंग एंड डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग जिसके अंदर रिव्यू और बजटिंग आ जाता है। ठीक, तो हमने इन शॉर्ट थोड़ा सा देख लिया कि मैनेजमेंट क्या होता है और चार बेसिक एक्टिविटीज़ क्या-क्या है मैनेजमेंट के तहत। अब आता है कि कौन-कौन सी मैनेजमेंट मेथड्स और टेक्निक्स होती हैं। याद रखिएगा, Managementmethods&techniques दो तरह से हैं, एक है जो बिहेवियरल साइंस पे बेस्ड है और एक होती हैं जो क्वांटिटेटिव मेथड्स होती हैं। ठीक, तो अगर आपसे कोई पूछे कि भाई Managementmethods&techniques कितने तरह की होती हैं, पहले तो आप बोलोगे कि दो तरह की होती हैं, एक जो बिहेवियरल साइंस पे डिपेंड करती हैं या बेस्ड होती हैं और दूसरी जो कि क्वांटिटेटिव मेथड्स होती हैं। ठीक, तो पहले हम देखेंगे कि बिहेवियरल साइंस पे कौन-कौन सी बेस्ड होती हैं। तो बिहेवियरल साइंस पे बेस्ड जो मैनेजमेंट मेथड्स हैं वो हैं organisational design, personnel management, communication, information system and management by objectives. अब समझते हैं कि भाई इनका मतलब क्या होता है। हमको कोई भी हेल्थ सर्विस अगर शुरू करनी है या कोई प्रोग्राम कहीं शुरू करना है तो सबसे पहली चीज़ हमको चाहिए एक पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन जो कि अच्छे से डिज़ाइंड होना चाहिए। किसी भी हेल्थ सर्विसेज को अगर हमको देना है तो उसको इस तरह से डिज़ाइन करना चाहिए जिससे जिन लोगों को वो दी जा रही है उन लोगों की नीड्स और डिमांड्स को वो पूरा कर सके। तो मुख्य उद्देश्य ऑर्गेनाइजेशनल डिज़ाइन का क्या है कि जो भी हम हेल्थ सर्विस देना चाहते हैं उसको इस तरह से डिज़ाइन करो कि जिन लोगों को देना चाहते हैं उन लोगों की ज़रूरतें और इच्छाएँ पूरी हों।
ठीक, अगर उनकी हेल्थ नीड्स के हिसाब से नहीं बेस्ड होगी तो फिर उसको लोग एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। जैसा कि स्वच्छ भारत अभियान के तहत जो हमने ओपन फील्ड डेफिकेशन बंद करने के लिए किया था कि घरों में टॉयलेट्स बना दी गांव में, लेकिन वो लोग जाते ही नहीं हैं। क्यों? क्योंकि उनकी हेल्थ नीड्स के हिसाब से नहीं थी वो। तो इस तरह से आपको किसी हेल्थ सर्विस को डिज़ाइन करना है कि उनकी नीड्स एंड डिमांड्स को पूरा कर सके। अब अगला कौन-कौन सी मैनेजमेंट मेथड होती है? अगली होती है पर्सनल मैनेजमेंट। पर्सनल मैनेजमेंट मतलब कि पर्सन, लोगों को मैनेज कैसे करोगे। अब आपके पास एक ऑर्गेनाइजेशन है, ढंग से वहाँ पे सर्विसेज चल रही हैं, लेकिन आपको लोगों को मैनेज करने के लिए क्या करना चाहिए? सबसे अच्छी चीज़ है, अगर कोई अच्छा काम करता है तो उसको इंसेंटिव्स दो, उनकी पगार बढ़ा दो, बोनस दे दो, या फिर उनका प्रमोशन कर दो, तो और भी ज़्यादा मोटिवेट होंगे वो कि और अच्छा काम करना चाहिए। तो इस तरह से आप लोगों को मैनेज कर सकते हो या फिर पर्सनल मैनेजमेंट कर सकते हो। तो ये थी second management method depending on the behaviour science. Third was communication. बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप कोई हेल्थ सर्विसेज देते हो तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो कम्युनिकेशन रोड ब्लॉक्स होते हैं ना, उनको दूर किया जाए। हर ऑर्गेनाइजेशन में, हर हेल्थ सर्विसेज में, हर प्रोग्राम में रोड ब्लॉक्स होते हैं, कम्युनिकेशन रोड ब्लॉक्स। कैसे road blocks? For example, doctor patient के बीच में रोड ब्लॉक्स होते हैं। पेशेंट डायरेक्ट डॉक्टर से बात करने से हिचकिचाता है, वो नर्सेस, नर्सिंग स्टाफ से बोलता है भैया डॉक्टर साहब से ये बोल दो, वो बोल दो। तो ये रोड ब्लॉक हमको ख़त्म करना है। जैसे जूनियर स्टाफ है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, वो सीनियर स्टाफ से डायरेक्ट बात करने से कतराता है, जो मिडल मैन्स होते हैं उनसे बोलता है भैया साहब से जाके ये, ये, ये बोल दो। तो ये रोड ब्लॉक्स को हमको ख़त्म करना है और इसीलिए हम उसको ख़त्म करने के लिए क्या करते हैं, कम्युनिकेशन। तो कम्युनिकेशन रोड ब्लॉक्स ख़त्म करना, उसके लिए कम्युनिकेशन, ये तीसरी मेथड है बिहेवियरल साइंस में। फिर आता है इंफॉर्मेशन सिस्टम। इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है? ये आपको डेटा प्रोवाइड करता है जिससे कि जो भी आप हेल्थ प्रोग्राम या हेल्थ सर्विसेज दे रहे हो उसको ढंग से मॉनिटर कर सको और इवेल्युएट कर सको, यानी कि आप नज़र रख सको कि भाई सब कुछ ठीक चल रहा है कि नहीं, और उसके बाद इवेल्युएट भी कर सको कि जितना हमने सोचा था वो पाया कि नहीं पाया। तो दैट इज़ आपका इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो आपने कहा कि भाई आप डेटा प्रोवाइड करता है, तो इस डेटा का आप करते क्या हो? सबसे पहले तो डेटा कलेक्ट करते हो, जाते हो लोगों से सवाल पूछते हो, डेटा कलेक्ट किया, उसके बाद वो जो आपने कलेक्ट किया है उसको क्लासीफाई करते हो कि भाई अलग अलग, फॉर एग्जांपल आपने अपने वर्कर्स का डेटा ले लिया, उसको सोशियो डेमोग्राफिक प्रोफाइल बना लिया, कौन हाई सोशियो इकोनॉमिक, कोई मिडिल में है, कोई लो में है, आप पूरा सोशियो डेमोग्राफिक प्रोफाइल बना लेते हो उनका। उसके बाद आप ट्रांसमिट करते हो कि भाई आपने डेटा एंट्री कर दी, तो आप ट्रांसमिशन मतलब आपने डेटा एंट्री कर दी और उसके आपने क्या बना लिया, सॉफ्ट कॉपी बना ली, तो आपने सॉफ्ट डेटा में उसको कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद आप स्टोर करके रखते हो, आपने अपने लैपी में या सिस्टम में स्टोर कर लिया। अब आप क्या करते हो, ट्रांसफॉर्म करते हो। ट्रांसफॉर्म मतलब क्या, आप रिजल्ट्स बनाते हो अपने। रिजल्ट्स कैसे बनाते हो आप अपने रिजल्ट्स में? फॉर एग्जांपल आप बार डायग्राम बना दो या फिर आप पाई चार्ट बना दो, यानी कि इन शॉर्ट आप उसको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हो अपने डेटा का, और फिर उस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को पूरा करके आप डिस्प्ले कर देते हो इन्फॉर्मेशन को। उसके लिए आप फेनोग्राफ यूज़ कर सकते हो या चार्ट्स यूज़ कर सकते हो या टेबल्स यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ें आप रिप्रेजेंटेशन के लिए यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से पूरा इंफॉर्मेशन सिस्टम काम करता है कि आप डेटा लेते हो मॉनिटरिंग और इवेल्युएट करने के लिए, जो डेटा लेते हो उसको कलेक्ट करते हो, फिर क्लासीफाई करते हो, फिर ट्रांसमिट करते हो, फिर स्टोर करके रखते हो, फिर ट्रांसफॉर्म करते हो और आखिरी में डिस्प्ले कर देते हो। ठीक, तो ये हो गई चौथी management method technique behavioural science पे बेस्ड जो है। और फिर सबसे आखिरी बिहेवियरल साइंस वाली जो आती है ना, that is management by objective. ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव में आप क्या करते हो ना, पहले तो जितने भी आपके पास लोग हैं या जितने भी आपके पास वर्कर्स हैं उनको छोटे छोटे यूनिट्स और सब यूनिट्स में बांट देते हो। तो आपने लोगों को ग्रुप्स में बांट दिया, छोटे छोटे ग्रुप्स में आपने बांट दिया, लोगों को यूनिट्स और सब यूनिट्स में बांट दिया। अब ना आप अलग अलग यूनिट्स और सब यूनिट्स को अलग अलग ऑब्जेक्टिव देते हो। भाई देखो तुम्हारा, तुमको हमने ऑब्जेक्टिव वन दे दिया, तुमको हमने ऑब्जेक्टिव टू दे दिया। ऐसे आप अलग अलग यूनिट सब यूनिट्स को अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स देते हो कि आपको ये ये काम करना है और इस तरह से आप अपना प्लान ऑफ एक्शन बनाते हो। ये होता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। तो मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव में आपने क्या किया, अलग अलग यूनिट्स और सब यूनिट्स में बांट दिया और फिर उनको अलग अलग काम दे दिए। ठीक, जैसे कि आपने एक यूनिट को बोल दिया कि भाई आप क्या करोगे, आप सिर्फ मॉनिटरिंग करोगे। एक यूनिट जो है आपने उसको बोल दिया कि आप इम्प्लीमेंटेशन को देखोगे। फिर एक यूनिट है उसको आपने बोल दिया आपका ऑब्जेक्टिव है कि आप इवेल्युएट करोगे चीज़ों को। ऐसे आपने अलग-अलग लोगों को अलग-अलग यूनिट सब यूनिट्स को अलग-अलग काम दे दिए या अलग-अलग ऑब्जेक्टिव्स दे दिए। तो ये होता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स। ठीक, तो बिहेवियरल साइंस पे बेस्ड कितनी है, organisation design, personnel management, communication, information system and management by objective. ठीक है, अब सवाल आता है कि इसको याद कैसे करें। याद वैसे तो पाँच ही हैं, डायरेक्ट आप कर सकते हो, नहीं याद होता है तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। क्या है ये? <clears throat> ये देखो, ये इतना बड़ा जो दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये क्या है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। ये पूरी की पूरी जो आपको बिल्डिंग दिख रही है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका ये बंदा यहाँ पे खड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये क्या कर रहा है, ये इसने एक लाउड स्पीकर ले लिया है और लाउड स्पीकर के थ्रू लोगों से क्या कर रहा है, कम्युनिकेट कर रहा है। याद है हमने कम्युनिकेशन फॉर एजुकेशन वाले चैप्टर में ये पढ़ा था कि कम्युनिकेशन क्या होता है। तो लोगों से लाउड स्पीकर के थ्रू कम्युनिकेट कर रहा है, उनसे बातें कर रहा है। ठीक, अब बातें कर रहा है तो ये लाउड स्पीकर से कुछ चीज़ें बाहर आ रही हैं जो वो बोल रहा है। तो वो क्या बोल रहा है, वो इन्फॉर्मेशन दे रहा है लोगों को। लाउड स्पीकर से बाहर क्या आ रही है, इन्फॉर्मेशन बाहर आ रही है। और इन्फॉर्मेशन जो बाहर आ रही है उससे वो लोगों को दे क्या रहा है। देखो अलग अलग यूनिट्स बनी हुई है ना, जो हमने अभी बात की थी कि अलग अलग यूनिट्स को अलग अलग ऑब्जेक्टिव दे रहा है। इसको ऑब्जेक्टिव वन दिया, उसको सेकंड ऑब्जेक्टिव दिया, इसको थर्ड ऑब्जेक्टिव, इसको चौथा ऑब्जेक्टिव, इसको पांचवा ऑब्जेक्टिव। तो ये क्या हो गया आपका मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। ठीक, तो समझ गए। इस डायग्राम में आपको पूरी पांचों चीज़ें दिख रही हैं। सबसे पहली चीज़ organisation, that is organisational design. दूसरी चीज़ आपको पर्सन्स दिख रहे हैं, लोग दिख रहे हैं, तो दैट इज़ पर्सनल मैनेजमेंट। उसके बाद आपको दिख रहा है यहाँ पे कि ये कम्युनिकेट कर रहा है लोगों से, दैट इज़ कम्युनिकेशन. उसके बाद आपको दिख रहा है कम्युनिकेट करते हुए ये इंफॉर्मेशन दे रहा है लोगों को, तो इंफॉर्मेशन सिस्टम। और इंफॉर्मेशन के थ्रू ये ऑब्जेक्टिव्स, अलग-अलग ऑब्जेक्टिव्स दे रहा है लोगों को, अलग-अलग यूनिट्स के लोगों को, तो that is management by objective. तो ऐसे आप याद कर सकते हो management methods based on behavioural science. ठीक, तो ये तो हो गई आपकी management methods based on behavioural science. अब आती हैं क्वांटिटेटिव मेथड्स। भाई क्वांटिटेटिव मेथड्स क्या होती हैं? वहाँ पे बिहेवियरल साइंस पे बेस्ड थी, यहाँ पे अब इसमें हम कॉस्ट देखेंगे, इसमें हम इफेक्ट देखेंगे, कितने लोगों को ठीक किया, ये सारी चीज़ें क्वांटिटेटिव मतलब कि आप नाप सकते हो, वो एक तरह से क्वालिटेटिव टाइप कर सकते हो बिहेवियरल साइंस पे। यहाँ क्वांटिटेटिव मेथड्स हैं, कुछ कुछ चीज़ें आप करोगे, देखते हैं क्या करेंगे। सबसे पहले तो आती है कॉस्ट अकाउंटिंग। मैनेजमेंट मेथड्स है, आपने कोई सर्विस शुरू की है उसके हिसाब से आपको कुछ चीज़ें देखनी है। सबसे पहले कॉस्ट अकाउंटिंग, दैट इज़ जो भी प्रोग्राम या सर्विस आपने शुरू की है उसका कॉस्ट स्ट्रक्चर क्या है। कॉस्ट स्ट्रक्चर क्या है मतलब भाई साहब कितना पैसा लगेगा ये बता दो हमको, क्योंकि हम कॉस्ट अकाउंटिंग कर रहे हैं अभी। यानी कि कोई भी प्रोग्राम आप शुरू करते हो या सर्विस, तो उसका कॉस्ट स्ट्रक्चर तैयार करते हो, यानी कि कितना पूरा खर्चा होने वाला है चीज़ों में ये बताओ, दैट इज कॉस्ट अकाउंटिंग. फिर आता है cost minimisation analysis. Cost minimisation analysis का मतलब क्या होता है कि आप ना कंपेयर करते हो कॉस्ट को अलग-अलग इंटरवेंशंस की जो कि एक ही बेनिफिट देते हैं। इसको अलग तरह से समझने के लिए फॉर एग्जांपल, चाइना ने एक वैक्सीन बना ली कोविड की, उसके अलावा रशिया ने भी एक वैक्सीन बना ली कोविड की, उसके बाद अमेरिका ने भी एक वैक्सीन बना ली, चलो इंडिया भी को क्यों पीछे रखे, इंडिया ने भी एक वैक्सीन बना ली। अब हमको ये पता है इन सब का काम क्या है कि कोविड को नहीं होने देता, यानी कि इनका बेनिफिट तो सबका सेम है। अब हम क्या देखेंगे कॉस्ट मिनिमाइजेशन एनालिसिस में। देखो, हम कोई भी सर्विस शुरू करना चाहते हैं तो हम क्या चाहते हैं, कम पैसों में काम हो जाए। तो हम ये देखेंगे कि इनमें से सभी एक ही इक्वली बेनिफिट अगर दे रही हैं तो इनमें से पैसा किसमें कम से कम लग रहा है वो हम देखेंगे, और उसके लिए करते हैं हम कॉस्ट मिनिमाइजेशन एनालिसिस। मतलब कि अगर इक्वल बेनिफिट देने वाले अलग-अलग इंटरवेंशंस हैं या अलग-अलग मैनेजमेंट मेथड्स हैं आपके पास या अलग-अलग ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं, तो कौन सा ऐसा है जो सबसे कम में काम हो जाए, सबसे कम में यानी कि मिनिमम, मिनिमम मतलब मिनिमाइजेशन, ठीक है। तो कॉस्ट मिनिमाइजेशन एनालिसिस में आप ये देखते हो। फिर आता है cost utility analysis. Cost utility analysis में याद रखना आप दोनों चीज़ देखते हो, आप कॉस्ट भी देखते हो और बेनिफिट भी देखते हो कि अब ऐसा भी हो सकता है जैसा हमने कहा था कि भाई चाइना है, यूएस है, रशिया है और उसके अलावा इंडिया है, इनकी वैक्सीन्स जो हैं एक का कॉस्ट कम होगा लेकिन बेनिफिट ज़्यादा होगा, एक का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगा बेनिफिट और भी ज़्यादा होगा, एक का कॉस्ट कम होगा लेकिन बेनिफिट भी कम होगा। तो आप इन सबको कंपेयर करते हो, उसके बाद अपने फाइनल डिसीजन पे लेते हो कि भाई किसका इम्पैक्ट क्वांटिटी और क्वालिटी ऑफ लाइफ पे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसमें आप दोनों चीज़ें देख रहे हो क्योंकि इसमें दोनों अलग-अलग हैं, दोनों के कॉस्ट भी अलग हो सकते हैं, दोनों के बेनिफिट भी अलग हो सकते हैं। तो आप दोनों चीज़ को कंपेयर करोगे, उसके बाद चूज़ करोगे कि कौन सी हेल्थ टेक्नोलॉजी या हेल्थ सर्विस है जो quality of life and quantity of life दोनों पे इक्वली अच्छे से इफेक्ट करेगी जितना हम चाहते हैं। ये आपको कॉस्ट यूटिलिटी एनालिसिस करती क्या है, आपको हेल्थ बेनिफिट कितने हो रहे हैं इसको मेजर करती है, जैसे कि हेल्दी ईयर्स कितनी आपकी लाइफ में हैं या कितने जुड़ जाएंगे, ये सारी चीज़ें। तो उसके लिए हम concept of health and disease वाले चैप्टर में पढ़ेंगे इंडिकेटर्स ऑफ हेल्थ। इंडिकेटर्स में आएगा डिसेबिलिटी इंडिकेटर्स। डिसेबिलिटी इंडिकेटर्स के अंदर ये सब कुछ आते हैं, daily and quality disability adjusted life years, quality adjusted life years. तो ये सारी चीज़ें हम concept of health and disease में पढ़ेंगे। तो कॉस्ट यूटिलिटी एनालिसिस में आपको हेल्थ बेनिफिट को मेजर करते हैं और उसके लिए क्या मेजर करते हैं, डेली या क्वाली। और क्वाली जो होता है वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जानी चाहिए वाली चीज़ है कि कितने हेल्दी ईयर्स आपकी लाइफ में हैं। ठीक, तो कॉस्ट यूटिलिटी एनालिसिस समझ में आ गया। कॉस्ट और बेनिफिट दोनों को कंपेयर करोगे, कितने हेल्दी ईयर्स आपकी लाइफ में जुड़ रहे हैं ये देखोगे और उसके लिए डेली और क्वाली देखोगे। तो ये तो हो गई आपकी cost accounting, cost minimisation, cost utility analysis. फिर आते हैं costbenefitanalysis. इस पे अलग से शॉर्ट नोट आता है, याद रखना। तो costbenefitanalysis, यहाँ पे एक टर्म यूज हो रही है, अगर आप देख सको तो बेनिफिट। बेनिफिट का मतलब क्या होता है? बेनिफिट का मतलब होता है फायदा। फायदे का मतलब क्या होता है? पैसा। पैसा कितना आ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा किसमें है, वही हो। आजकल फ़ायदे का मतलब होता है पैसा, पैसे का मतलब होता है मनी। तो ऐसे याद कर सकते हो कि costbenefitanalysis जो होता है ना, उसमें हम मॉनेटरी टर्म्स यानी पैसों के हिसाब से देखते हैं कौन सी सर्विस हमको कम पैसों में ज़्यादा काम करके दे रही है। ख़त्म बात, समझ गए। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखने वाली कि इसमें हम जो है बेनिफिट जो देखते हैं वो मॉनेटरी टर्म्स में देखते हैं। मॉनेटरी टर्म्स का मतलब होता है कम पैसों में किसने ज़्यादा अच्छा काम किया। तो आ, हम देखते हैं कि भाई कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जो इकोनॉमिकली साउंड है या नहीं। ठीक है, इकोनॉमिकली साउंड यानी कि कि कम पैसों में काम कर दिया उसने, बस इतना देखते हैं हम। हम ये सब नहीं देखते कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा ठीक किया, ज़्यादा ज़िंदगियाँ बचाई, ये सब नहीं। हम तो ये देखते हैं इसमें कि भैया कम पैसा लगा किसमें, वो अच्छी हेल्थ सर्विस है, उसको चूज़ कर लो। इसमें ये करते हैं costbenefitanalysis में। ठीक है, तो वही लिखा है कि इसमें हम इकोनॉमिक बेनिफिट देखते हैं किसी प्रोग्राम का, दूसरे प्रोग्राम से कंपेयर जब हम करते हैं तो हम बस कॉस्ट को कंपेयर करते हैं, कम पैसों में किसमें काम हो जा रहा है। ठीक, तो वही है कि क-, हम इसमें मेजर करते हैं कि कितने ऑब्जेक्टिव्स या टारगेट्स हम अचीव कर सकते हैं कम पैसों में, that is cost benefit analysis. अब जब भी हम हेल्थ सर्विसेज में मैनेजमेंट करते हैं तो costbenefitanalysis को हम लगाते हैं। क्यों? क्योंकि ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में। याद रखना यहाँ टोटल शब्द यूज़ कर लिया, जब टोटल लग जाता है ना तो हम पैसा भी देखते हैं भैया, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में तो पैसा भी लिखेंगे। तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो होता है that is costbenefitanalysis. और आपको अगर किसी चीज़ का कॉस्ट बेनिफिट देखना है या costbenefitanalysis देखना है कि कम पैसों में कितना काम करना है, तो उसके लिए networkanalysis सबसे अच्छी चीज़ है। networkanalysis हम आगे आने वाली स्टेप्स में देखेंगे क्या होता है, लेकिन अगर अभी आपको याद रखना है costbenefitanalysis सबसे अच्छा एनालाइज करता है networkanalysis के थ्रू। तो इन दोनों को साथ में याद रखना, networkanalysis, costbenefitanalysis, costbenefitanalysis, networkanalysis. अब costbenefitanalysis में ना दो तरह की अप्रोच होती है, एक होती है ह्यूमन कैपिटल अप्रोच, एक होती है willingness to pay approach. Simply तो इन दोनों के नाम बस याद रख लेना कि costbenefitanalysis में हम दो अप्रोच का इस्तेमाल करते हैं, कॉस्ट ह्यूमन कैपिटल अप्रोच और विलिंगनेस टू पे अप्रोच। मतलब क्या होता है इनका? देखो, ह्यूमन कैपिटल अप्रोच में ना हम ये देखते हैं कि हमने अगर किसी चीज़ पे इन्वेस्ट किया तो वो आगे जाके यानी कि फ्यूचर में हमको फ़ायदा बेनिफिट देगा कि नहीं देगा। तो हम ह्यूमन कैपिटल अप्रोच में ये करते हैं कि हम देखते हैं कि किसी इंसान पे या ह्यूमन पे हमने अगर खर्चा किया तो वो खर्चा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, फ्यूचर को देखते हुए, ऐसा ना हो फ्यूचर में हमारा सारा पैसा डूब जाए। तो हम सोच समझ के करते हैं कि यार ज़्यादा पैसे खर्च मत करो, कम पैसे खर्च करो, फ्यूचर में इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये सारी चीज़ें हम ह्यूमन कैपिटल अप्रोच में देखते हैं। इंसान पे देखते हैं कि इंसान आगे जाके फ़ायदा करा पाएगा कि नहीं। विलिंगनेस टू पे अप्रोच का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए आप कितना भी पैसा दे दो, आप कुछ नहीं सोचते कि फ़ायदा नुकसान, आप तो पैसा खर्च कर दो। फॉर एग्जांपल आपको दिख रहा है कि भाई एप्पल आईफोन 12 प्रो आ गया है, डेढ़ लाख का है, अरे भाड़ में जाए, पैसा खर्च करो, हमको तो चाहिए है एप्पल आईफोन 12 प्रो। तो विलिंगनेस टू पे, कितना पैसा आप खर्च कर सकते हो, सब खर्च कर दो, लपक के खर्च कर देते हो, कुछ नहीं सोचते फ़ायदा नुकसान, हमको तो खर्चा कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो। That is willingness to pay. कितना खर्चा आप कर सकते हो, कर दो। एग्जाम्पल के तौर पे ह्यूमन कैपिटल अप्रोच में ना बहुत ख़राब एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन है जैसे कि फॉर एग्जाम्पल किसी के घर में बिटिया पैदा होती है, लड़की पैदा होती है, बढ़िया, ठीक है। अब किसी के घर में बिटिया पैदा हुई तो अब ये सोचेंगे कि यार इसका पालन पोषण करने के लिए ना कम से कम पैसे खर्च करो, तो स्कूल जाने दोगे? तो बोलेंगे क्या करेगी स्कूल जाके, रहने दो, नहीं कराना स्कूलिंग, स्कूलिंग कौन पैसा खर्च करे इसकी स्कूलिंग पे, क्यों? क्योंकि हमको आगे जाके दहेज देना पड़ेगा, लड़की तो पराया धन होती है, उसको तो ससुराल जाना है, हम इस पर ज़्यादा पैसे खर्च क्यों करें, ये फालतू की चीज़ें। या स्कूलिंग हो भी गई, अरे कॉलेज में पढ़ाई करके क्या करेगी लड़की, तो पराया धन होती है, दहेज देना है, कॉलेज जाने नहीं देंगे, हम पैसा बचाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जो बंदी है ना, आगे जाके हमको फ़ायदा तो कराएगी नहीं, क्योंकि ये तुम ससुराल चली जाएगी। फालतू की चीज़ें हैं सब, लेकिन होता है, ये सच है। तो हम ना दहेज के लिए पैसा बचाएंगे, पराया धन है, हम इस पे ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे, ये तो ससुराल चली जाएगी, हमारा क्या फ़ायदा होगा फ्यूचर में। ये सब फालतू की चीज़ें ना, इस तरह से कैपिटल अप्रोच में सोचा जाता है कि ये जो ह्यूमन है, ये जो हमारी प्यारी सी बिटिया है, ये कितना फ़ायदा कराएगी, नहीं कराएगी, नहीं करना हमको, बाहर में जाए हमको खर्चा नहीं करना। क्यों? क्योंकि फ्यूचर में तो इसको क्या करना है, ससुराल जाना है, तो हम खर्चा ही नहीं करेंगे। That is human capital approach actually. वहीं इसी के साथ आप याद कर सकते हो विलिंगनेस टू पे अप्रोच। इसमें क्या हुआ, इसके यहाँ ना भाई के यहाँ क्या हुआ, भाई के यहाँ बढ़िया कोई लड़का पैदा हुआ, भाई के यहाँ लड़का पैदा हुआ। अब इनने बोला कि यार ये ना इस पे जो पैसा है खूब सारा खर्च करो। क्यों? क्योंकि फ्यूचर में तो दहेज मिलेगा। फालतू की चीज़ें। उसके बाद क्या इसको आप स्कूल भेजना चाहते हो? हाँ हाँ, महंगे से महंगे स्कूल भेजेंगे हम। क्यों? क्योंकि आगे जाके ये हमारे बुढ़ापे की लाठी बनेगा। घंटा ना बनता आजकल कोई, लेकिन इनको तो लगता है बुढ़ापे की लाठी बनेगा ये हमारी, इसलिए इस पे जितना खर्च करना करो। उसके बाद कॉलेज में, अरे कॉलेज हम भाई को एनआरआई सीट दिलाएंगे, कितना खर्चा लग रहा है लगने दो, एनआरआई सीट दिलाएंगे, उसके बाद हम इसको डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारी बुढ़ापे की लाठी है, क्योंकि हमको खूब सारा दहेज मिलेगा। ये फालतू की चीज़ें क्यों? क्योंकि भाई ये तो हमारे साथ ही रहेगा। तो आप ये अपना फ़ायदा इसमें देख रहे हो। That is willingness to pay approach. कितना भी खर्चा हो जाए हम तो करेंगे लौंडे पे, लड़की पे हम नहीं करेंगे, बिटिया पे खर्चा, वो तो पराया धन होती है। तो ये इस तरह के एग्जाम्पल से आप याद कर सकते हो ह्यूमन कैपिटल अप्रोच और विलिंगनेस टू पे अप्रोच। ठीक, तो ये हो गया आपका costbenefitanalysis. इस पे शॉर्ट नोट आता है तो याद रखना इसको कि एक ही चीज़ आपको याद रखनी है, बेनिफिट। बेनिफिट मतलब फ़ायदा और फ़ायदा मतलब पैसा, मनी। ठीक है, तो सब कुछ मॉनेटरी टर्म्स में या पैसों से रिलेटेड ही देखा जा रहा है और networkanalysis एनालाइज करने के लिए बेस्ट होता है, ये याद रखना costbenefitanalysis में।
ठीक, उसके बाद आता है costeffectiveanalysis. यहाँ पे बहुत अच्छी टर्म यूज़ की है हमने, इफेक्टिव। इफेक्टिव का मतलब कि-, क्या है कि उसका इफेक्ट कैसा है, कितना इफेक्टिव है। कितना इफेक्टिव है का मतलब नेचुरल यूनिट्स देखेंगे। नेचुरल यूनिट्स यानी कितनी जिंदगियां आपने बचाई, कितने लोगों को हार्ट अटैक आने से आपने बचाया। तो इस तरह से देखते हैं। बेनिफिट में पैसा देखते थे, यहाँ पे पैसा नहीं देखेंगे, यहाँ पे आप जिंदगियाँ देखोगे, कितनी जिंदगियाँ बचाई। यानी कि इसको किस तरह से एक्सप्रेस करते हैं, रिजल्ट्स अचीव्ड में, कितने रिजल्ट्स आपने अचीव किए, not expressed in monetary terms, बल्कि कितनी जिंदगियाँ आपने बचाई, कितने लोगों को आपने बीमारी नहीं होने दी, ये सारी चीज़ें देखते हैं। यानी कि नेचुरल यूनिट्स में आप इस चीज़ को करते हो। तो वही है कि कितना डिज़ायर्ड इफ़ेक्ट आपने सोचा था कि आप इतने लोगों की ज़िंदगियां बचा पाओगे, कितनी आपने उस बीमारी या हेल्थ प्रॉब्लम को कमी लाई, ये सारी चीज़ें आप देखते हो, ना कि पैसा देखते हो costeffectiveanalysis में। और costeffectiveanalysis का बेस्ट इंडिकेटर जो होता है ना, that is quality adjusted life years. ये हम concept of health and diseases में, इंडिकेटर्स ऑफ हेल्थ में, डिसेबिलिटी इंडिकेटर्स के तहत हम पढ़ेंगे quality adjusted life years. Quality adjusted life years in short ये होता है कि आप अगर किसी को कोई बीमारी हुई और उसके लिए आपने कोई इंटरवेंशन कर दिया है तो आपने कितनी साल और जोड़ दिए उस इंसान की लाइफ में, कि अगर कोई इंसान को कोई बीमारी हो गई तो वो तो कुछ सालों में निपट जाता, लेकिन अगर आपने उसको ट्रीटमेंट दे दिया तो ये बीमारी को ख़त्म करके कितने साल हैं जो आपने उसकी ज़िंदगी में और जोड़ दिए क्योंकि वो ठीक हो गया। That is quality adjusted life year. तो आ, ये सारी चीज़ें हम उसमें इंडिकेटर्स में देखेंगे। उसके बाद आता है costeffectiveanalysis जो होता है ना, वो हेल्थ रिलेटेड जो फील्ड वर्क्स होते हैं उसके लिए सबसे अच्छा होता है costeffectiveanalysis. इस पर एक एमसीक्यू भी आया हुआ है। तो इतनी चीज़ें आपको ना costeffectiveanalysis में पता होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इस पे भी आपको शॉर्ट नोट आता है, तो इसको भी आपको अलग से पता होना चाहिए कि नेचुरल यूनिट्स कितने रिजल्ट्स अचीव किए, जिंदगियां बचाई, बीमारी को कम किया, ये सारी चीज़ें देखते हैं हम costeffectiveanalysis में। ठीक, उसके बाद आता है इनपुट आउटपुट एनालिसिस। भाई इनपुट आउटपुट एनालिसिस क्या होता है? इनपुट का मतलब क्या होता है? इनपुट का मतलब होता है कितने रिसोर्सेज आपने उस सर्विसेज में दिए। रिसोर्सेज का मतलब मैंने पहले ही बताया था, मनी, मैन पावर और टाइम। रिसोर्सेज का मतलब होता है मनी, कितना पैसा लगा उसमें, मैन पावर मतलब कितने लोगों का इस्तेमाल हुआ, और टाइम मतलब कि आपने कितना समय उसको दिया। इनपुट, आपने कितना इनपुट किसी एक सर्विस में दिया, किसी एक प्रोग्राम में दिया। आउटपुट इज उस प्रोग्राम या सर्विसेज की हेल्प से कितने लोगों को आपने ठीक किया, कितनी जिंदगियां बचाई। तो इनपुट कितना लगा, आउटपुट कितना हुआ, दोनों को एनालाइज किया, उसके बाद आप देखोगे कि वो सर्विस या वो प्रोग्राम, हेल्थ सर्विस या प्रोग्राम कैसा है। इसमें ना दो चीज़ यूज़ होती हैं, एफिशिएंसी और इफेक्टिविटी। ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इनको याद रखना। एफिशिएंसी का मतलब होता है आप इनपुट आउटपुट एनालिसिस करते हो आइडियल कंडीशंस में, और इफेक्टिविटी चेक करने के लिए आप इनपुट आउटपुट एनालिसिस करते हो रियल कंडीशंस में। ये फ़र्क है। आप किसी भी चीज़ की एफिशिएंसी चेक करने के लिए इनपुट आउटपुट एनालिसिस करते हो आइडियल कंडीशन में, किसी भी चीज़ की या किसी भी सर्विसेज की इफेक्टिविटी चेक करने के लिए आप इनपुट आउटपुट एनालिसिस करते हो रियल कंडीशन में, यानी कि फील्ड पे। याद कैसे करेंगे, देखो इसमें आ रहा है दो दो टी आ रहे हैं इफेक्टिविटी में, तो टी का मतलब क्या होता है, टी का मतलब होता है ट्रू, तो ट्रू कंडीशन यानी कि रियल कंडीशन में, ठीक है। ऐसे ही अगर आप बात करो एफिशिएंसी की, तो हालांकि इसमें आ रहा है लेकिन आप कर सकते हो, यहाँ भी आई है, यहाँ भी आई है, आई इज़ फॉर आइडियल, लेकिन याद रखना है तो सबसे अच्छा है टी से याद रखो। टी का मतलब होता है ट्रू कंडीशन, ट्रू कंडीशन का मतलब होता है रियल कंडीशन में, तो इफेक्टिविटी रियल कंडीशन में input output analysis, efficiency ideal condition में, यानी कि लैब के अंदर आप करके देख लो कैसा हो रहा है, जबकि रियल कंडीशन यानी कि प्रैक्टिकली यानी कि फील्ड में करके देखते हो, ठीक है। तो that is your input output analysis. Efficiency और इफेक्टिविटी पे आपको सवाल वाइवा में पूछा जा सकता है। सिस्टम एनालिसिस क्या होता है? सिस्टम, पूरा का पूरा सिस्टम को एनालाइज करने में एक डिसीजन मेकर को, ये सिस्टम एनालिसिस करके एक डिसीजन मेकर को मदद मिलती है कि एक पर्टिकुलर कोर्स ऑफ एक्शन वो डिसाइड कर सके कि कैसे करता है वो कोर्स ऑफ एक्शन डिसाइड। पहले तो वो इन्वेस्टिगेट करता है कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम किसी एक जगह पे है, उसके बाद ऑब्जेक्टिव सर्च करता है क्या-क्या चीज़ें उसको करनी है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो सिस्टम एनालिसिस करके देता है वो ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस आपको निकाल के देता है। आप अपने सिस्टम को एनालाइज करो, सब कुछ देखो और देखो कि आपके पास जो सर्विसेज हैं उसके ऑल्टरनेट और क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपसे रिलेटेड हेल्थ प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकती हैं।
तो जो सिस्टम एनालिसिस है वो क्या ढूँढने में मदद करता है? वो कॉस्ट इफेक्टिवनेस बताता है ऑल्टरनेट सोर्सेज या ऑल्टरनेटिव्स की। ठीक, तो सिस्टम एनालिसिस जो होता है वो आपको बताता है कि जो भी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उसके ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस क्या-क्या हैं और जो अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स हैं आपके पास तो उनमें से कौन ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, ये निकाल के देता है आपको सिस्टम एनालिसिस। ठीक, ठीक है, तो इसके बाद आता है networkanalysis. तो networkanalysis में हमको क्या-क्या पता होना चाहिए? सबसे पहली चीज़ तो भाई networkanalysis का मतलब क्या होता है। networkanalysis में आप क्या करते हो ना, आप जितनी भी आपको सर्विसेज, जो भी आपको सर्विस देनी है या जो भी आप प्रोग्राम इम्प्लीमेंट करना चाहते हो, वो सारी एक्टिविटीज़ उसमें जो जो करोगे आप, जो जो आपका पूरा प्लान है उसका एक ग्राफिकल मैप बना लेते हो और आप पूरा का पूरा नक्शा तैयार कर लेते हो कि आखिरी में जो ऑब्जेक्टिव आपको पहुंचना है वो उस तक आप कैसे पहुंचोगे। तो पूरा का पूरा एक ग्राफिकल प्लान बना लेते हो networkanalysis में। ये बहुत अच्छा होता है networkanalysis, क्योंकि इससे आपको पता चल जाता है कि आपको अपना प्रोजेक्ट को ख़त्म करने में कितना समय लगेगा। और एक स्टेप जो हम पढ़ चुके हैं कि कॉस्ट बेनिफिट निकालने के लिए या कॉस्ट बेनिफिट को एनालाइज करने के लिए networkanalysis सबसे अच्छा होता है। एक थोड़ी सी जानकारी कि भाई ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन सारी चीज़ों का आपको करना है और आपको बताना है कितना समय लगेगा और बेस्ट तरीका होता है कॉस्ट बेनिफिट को एनालाइज करने का। इसमें दो चीज़ें याद रखनी है आपको networkanalysis में। एक तो है PERT, that is program evaluation review technique, PERT analysis, अलग से शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट आता है आपको। और दूसरा है CPM, CPM is criticalpathmethod. तो ये दो चीज़ें आपको networkanalysis के तहत पता होनी चाहिए। पहले आते हैं हम pert क्या होता है। pert जो हमने ऊपर बोला वही है कि आप ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हो सारे इवेंट्स या एक्टिविटीज़ जो आप करने वाले हो एक सर्विस या प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करते समय। दूसरी भाषा में कहूँ तो आप एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यानी कि आप एक एरो डायग्राम बनाते हो, उसमें आप अलग-अलग सीक्वेंस को या अलग-अलग इवेंट्स को सीक्वेंस में रखते हो और उनका टाइम लिखते हो बीच में कि कितना समय लगेगा उन सभी चीज़ों को कंप्लीट होने में, दैट इज एरो डायग्राम। ठीक है, या pert की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर दिया आपने, उसके लिए आपने एक एरो डायग्राम के थ्रू सारी एक्टिविटीज़ या आपने सारे इवेंट्स को सीक्वेंस में अरेंज किया, उनके बीच में उनका समय लिखा और सबसे आखिरी में लिखा कि भाई कैसे इतने इतने समय में आप इन इन चीज़ों को करके उस चीज़ को कंप्लीट करोगे। यानी कि ये pert एनालिसिस जो होता है वो आपको प्लानिंग में मदद करता है, कोई भी सर्विसेज देते समय उसको प्लान करने में, उसको शेड्यूल बनाने में उसका, और अलग-अलग समय उसको नज़र रखने के लिए या मॉनिटर करते रहने के लिए भी आपका प्रोजेक्ट या प्रोग्राम जो चल रहा है उसमें मदद करता है pert एनालिसिस। अब इस ही pert में जो आपने एरो डायग्राम बनाया है, जो आपने सीक्वेंस में रखा है और टाइम इंटरवल भी लिखा है, इसमें जो सबसे लंबे समय वाली स्टेप होती है ना, उसको कहते हैं क्रिटिकल पाथ। ये जो आपने टाइम रखा था ना, इसमें जो चीज़ सबसे लंबा समय लेगी वो होगी क्रिटिकल मेथड या क्रिटिकल स्टेप या क्रिटिकल पाथ। ये क्यों करते हैं हम, क्रिटिकल पाथ पे नज़र क्यों होनी चाहिए हमारी, कि अगर कोई एक्टिविटी या कोई चीज़ क्रिटिकल पाथ जो है वो जितना हमने सोचा था उससे भी ज़्यादा लंबे समय ले लिया तो हमारा पूरा का पूरा प्रोजेक्ट या पूरा का पूरा प्रोग्राम ही डिले हो जाएगा। इसीलिए क्रिटिकल पाथ पे हमको नज़र रखनी चाहिए कि भाई ये कुछ भी करके डिले ना हो। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम networkanalysis और pert एनालिसिस या criticalpathmethod समझना चाहें तो कैसे समझ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक हॉस्पिटल है, ठीक है। अब इस हॉस्पिटल ने बोला कि यार हम, हम क्या करेंगे, हम ना अपने यहाँ एमआरआई कराना शुरू करते हैं। तो इन्होंने सर्विस को प्लान किया कि हम यहाँ अपने यहाँ एमआरआई कराना शुरू करेंगे। उसके लिए उन्होंने एक एमआरआई मशीन का ऑर्डर दिया, ठीक है। तो उन्होंने एमआरआई मशीन का ऑर्डर दे दिया। अब उन्होंने जब सर्विस को प्लान किया उसके बाद करीब दो महीने लगा दिए ये करने के लिए कि भाई कौन सी मशीन ऑर्डर करनी है, क्या करनी है। तो हमने दो महीने लगा दिए। हमने बोल दिया कि भाई हमने एमआरआई मशीन को ऑर्डर करने में, क्योंकि हमको अलग-अलग जगह देखना था कौन सी अच्छी है, कौन सी बुरी है, कौन सी कम पैसों में मिल जाएगी। तो हमने दो महीने में ये डिसाइड कर लिया हमको इस कंपनी की ये एमआरआई मशीन का ऑर्डर करना है। हमने दो महीने का समय लगा के इसको ऑर्डर कर दिया। उसके बाद ये जो एमआरआई मशीन हमने ऑर्डर की है, इसको आने में लगभग हमको पता है दस महीने लग जाएंगे। हमने तो विदेश से मंगाई है, लगभग दस महीने तो लगेंगे आने में। तो वो जो लगभग दस महीने लगेंगे एमआरआई मशीन को आने में, तब तक हम क्या करेंगे? तो तब तक हम क्या करेंगे कि ये जो एमआरआई मशीन हमारी आ रही है उसके लिए हमको स्टाफ की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने लगभग चार महीने में पूरा का पूरा स्टाफ, यानी कि सारे के सारे टेक्नीशियंस वगैरह सब हमने हायर कर लिए या रिक्रूट कर लिए। करीब चार महीने का समय लगा के हमने सारे के सारे स्टाफ को रिक्रूट कर लिया, हायर कर लिया, जॉब पे रख लिया।
उसके बाद हमने करीब दो महीने तक उन जो स्टाफ को रखा उनको ट्रेनिंग दी कि भाई साहब ये नई मशीन आ रही है, इसमें नए नए पार्ट्स हैं, इनको कैसे कैसे ऑपरेट करना है, ये सब सीखो। तो हमने दो महीने करीब इसमें लगा दिए और हमको पता है कि ये इस ट्रेनिंग के बाद भी लगभग एक महीने उनको उस मशीन के साथ एक्लेमेटाइज होने में लग जाएंगे, उसके बाद ही काम शुरू होगा। तो हमको ये सारी चीज़ें तो पता है ये होना है। तो हमने एक नक्शा बना लिया कि दो महीने लगेंगे हमको मशीन को ऑर्डर करने में, दस महीने लगेंगे हमको मशीन को आने में, उसके बाद चार महीने लगेंगे हमको स्टाफ को रिक्रूट करने में, दो महीने लगेंगे हमको उनको ट्रेन करने में, एक महीने लगेगा उस स्टाफ को एक्लेमेटाइज होने के लिए उस मशीन के साथ। और जब ये मशीन आ जाएगी उसके बाद भी लगभग एक महीना लगेगा हमको उस सर्विस को स्टार्ट करने में। ये हमने पूरा बना लिया। अब हम ये कर सकते थे कि ये सब कुछ ऐसा करते कि हमने एम आर आई मशीन को ऑर्डर किया, हमने प्लान किया, दो महीने लगा दिए एम आर आई मशीन को ऑर्डर करने में। एम आर आई मशीन को ऑर्डर किया तो फिर वो दस महीने बाद आई। फिर जब मशीन आ गई है तब हमने क्या किया, हमने स्टाफ को रिक्रूट किया, उसमें चार महीने लगा दिए। फिर जब स्टाफ आ गया तो उसको ट्रेन किया हमने, ट्रेन करने में हमने दो महीने लगा दिए। फिर ट्रेन हो गया, फिर वो एक महीना और लेगा इस मशीन के साथ एक्लेमेटाइज होने में, तो मशीन भी इंस्टॉल हो गई है, उसको एक महीना वो होने में, और फिर उसके बाद एक महीना हमने लगा दिया अपनी सर्विसेज को स्टार्ट करने में। कितना महीना लगा? दो प्लस दस बारह प्लस चार सोलह, सोलह और दो अठारह, एक उन्नीस, एक बीस। तो अगर हम लाइन से चलते रहते, एक एक स्टेप साथ में करते रहते, तो करीब हमको बीस महीने लग जाते। मगर हमने क्या किया, हमने ऐसा नहीं किया। हमने क्या किया, हमने इस पूरी स्टेप में देखा कि क्रिटिकल पाथ कौन सा था। क्रिटिकल पाथ मतलब हमने देखा था क्या था, लॉन्गेस्ट पाथ कौन सा था। लॉन्गेस्ट पाथ हमको ये दिख रहा है, ये दस महीने लगने वाले हैं इस चीज़ को करने में, मशीन को ऑर्डर करने के बाद मशीन को आने में। तो हमने क्या किया, हमने इस दस महीने का इस्तेमाल किया और हमने ये वाली जो स्टेप थी इसको उठा के अलग रख दिया। अब हमने क्या किया, हमने ये हमारा पूरा का पूरा क्रिटिकल पाथ के तहत ये वाला रास्ता सबसे लंबा था, तो हमने सैम्यूल साइमल्टेनियसली इसके साथ काम किया कि भैया बीस महीने नहीं लगाएंगे, जब तक ये दस महीने में ये सब कुछ होगा तब तक हम क्या करेंगे, साथ साथ में स्टाफ को रिक्रूट करेंगे, साथ साथ में हम उसको ट्रेन करेंगे, और जब मशीन आ जाएगी तो उसको काम पे कर लेंगे। तो अब कितना समय लगा, दो महीने लगा इक्विपमेंट को ऑर्डर करने में, दो प्लस दस महीने लगे इक्विपमेंट को आने में, और एक महीने लगा इक्विपमेंट को स्टार्ट होने में या सर्विस को स्टार्ट होने में। और ये जो बारह महीने का समय लग रहा था, इसमें हमने साइमल्टेनियसली चार महीने दिए स्टाफ को रिक्रूट करने में, दो महीने दिए स्टाफ को ट्रेन करने में और एक महीने उसको एक्लिमेटाइज होने में। तो हमको जहाँ बीस महीने लगने थे उसकी जगह हमको तेरह महीने में ही काम हो गया। कैसे हो गया? क्योंकि हमने क्रिटिकल पाथ ढूंढ लिया था। ये क्रिटिकल पाथ हमारे या क्रिटिकल स्टेप थी। क्रिटिकल स्टेप यानी कि लॉन्गेस्ट पाथ कौन सा था, तो उस लॉन्गेस्ट पाथ के साइमल्टेनियसली हमने बाकी काम कर दिए। बस यही होता है networkanalysis कि आप एरो डायग्राम बना दो, क्रिटिकल पाथ ढूंढ लो, और क्रिटिकल पाथ में जो दस महीने आप वेस्ट करने वाले थे उस दस महीने में आपने बहुत सारे काम और साइमल्टेनियसली निपटा दिए, तो कम समय में ज़्यादा काम आप कर पाए। जो चीज़ बीस महीने में होनी थी वो आपने तेरह महीने में कर दी। समझ गए? This is networkanalysis and this is pert और this is criticalpathmethod. समझ गए? याद रखना, इन पे शॉर्ट नोट आता है तो इसको बहुत अच्छे से याद कर लेना। उसके बाद कुछ चीज़ें और हैं क्वांटिटेटिव मेथड्स में। एक तो होती है प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग सिस्टम। ये कुछ नहीं होता है। ये प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग हम क्यों करते हैं? हम करते हैं जिससे कि रिसोर्सेज जो हमारे पास हैं, यानी कि हमारे पास जो पैसा है, हमारे पास जो मैन पावर है, हमारे पास जो समय है, उसको हम ढंग से अलोकेट कर सकें, ढंग से डिस्ट्रीब्यूट कर सकें, जिससे कि हम कम समय में ज़्यादा इफेक्टिव वे से अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाएँ। तो प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग सिस्टम जो होता है वो डिसीजन मेकर्स को हेल्प करता है कि रिसोर्सेज को आसानी से अलोकेट कर सको। इसी प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग सिस्टम के तहत होता है zero budget approach. Zero budget approach को पता बहुत सिंपल भाषा में समझना है तो ज़ीरो बजट है तो हर बजट ज़ीरो से स्टार्ट होता है। इसके तहत ज़ीरो से स्टार्ट होता है यानी कि किसी को भी कुछ भी पैसा नहीं मिलेगा अगर वो पिछले साल उसको जो पैसा मिला था उसका पूरा डेटा ना दे पाए कि भाई पिछले साल का पैसा तुमने कहाँ खर्च किया। जब तुम वो बता दोगे उसके बाद ही तुमको पैसा मिलेगा। अगर तुम पिछले साल का नहीं बता पाओगे तो इस साल भी तुमको कुछ नहीं मिलेगा। That is zero budget approach. समझ गए कि सारे बजट ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, किसी को कुछ नहीं मिलता अगर वो पिछले साल का अपना खर्चा नहीं बता पाए तो। ठीक है, तो वही लिखा है कि relies on data of previous budget. That is planning programming budgeting system and zero budget approach.
उसके बाद ना आता है worksampling. ये भी बहुत सिंपल है समझना, बहुत अलग-अलग चीज़ें लिखी हैं लेकिन बहुत सिंपल है। किसी का भी जो काम है ना उसको टुकड़ों में बांट दो, बस। मतलब कि उसकी क्या कर दिया, टुकड़ों में बांट दिया, यानी कि आपने सैम्पलिंग कर दी उसके काम की, दैट इज worksampling. तो वही है कि आप ऑब्जर्व करते हो और रिकॉर्ड करते हो किसी भी इंडिविजुअल के काम की या एक्टिविटीज़ की एक प्री डिटरमाइंड इंटरवल्स में। यानी कि अगर हम दूसरी भाषा में बोलते हैं तो आप देखते हो कि कोई इंसान जो है कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ कर रहा है, कितना समय उसको लग रहा है कोई भी काम करने में, दैट इज़ worksampling. एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूं, एग्जाम्पल दूंगा ना तो बहुत अच्छे समझोगे। एक नर्सिंग स्टाफ है, एक नर्सिंग स्टाफ है, उसकी आपको worksampling करनी है तो आप क्या देखते हो? आप नर्सिंग स्टाफ का काम क्या होता है? पेशेंट केयर करना, है ना। अब ये जो पेशेंट केयर कर रही है उसमें बहुत अलग-अलग चीज़ें होती हैं, तो आप ये देखते हो worksampling में उसको कितना समय लगा अपने अलग-अलग काम करने में, यानी कि सुबह-सुबह वो आई या आया, उसको कितना समय लगा पेशेंट्स के बेड को प्रिपेयर करने में, उसके बाद उसको दूसरा काम कितना समय लगा पेशेंट्स के वाइटल्स को मॉनिटर करने में, फिर उसको पेशेंट डॉक्टर्स के साथ राउंड अटेंड करना है तो कितना समय लगा उसमें, फिर अलग-अलग पेशेंट्स के सैंपल्स कलेक्ट करने हैं उसमें भी समय लगेगा, फिर उनको ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेट करना है या, अ, दवाइयाँ देनी है उसमें समय लगा। तो आपके पास एक नर्स है, उसके डेली जॉब है, ये पूरा का पूरा इतना बड़ा उसका जॉब है। तो worksampling में क्या आपने ये देख लिया कि वो बेड प्रिपेयर करेगी, फिर आपने ये देख लिया कितने समय में वो वाइटल्स मॉनिटर करेगी, फिर आपने ये देख लिया कि कितने समय में वो डॉक्टर्स के साथ राउंड अटेंड करेगी, फिर आपने देख लिया कि वो सैंपल्स कितने समय में लेगी, फिर आपने देख लिया कि वो ड्रग्स कितने समय में देख ली। तो आपने उसका जो पूरा का पूरा वर्क था उसकी सैम्पलिंग कर दी, ये देखो टुकड़ों में बांट दिया और आपने टाइम देख लिया कि किसमें कितना टाइम लग रहा है। बस यही है worksampling. समझ गए? आपने काम को टुकड़ों में बांट दिया और समय देख लिया किसमें कितना समय लग रहा है। ओके, दैट इज आपकी worksampling. डिसीजन मेकिंग भी एक तरह की क्वांटिटेटिव मेथड होती है। इसमें मदद करता है जो रिसोर्स पर्सन्स होते हैं, जो डिसीजन मेकर्स होते हैं, उनमें मदद की जाती है इसके थ्रू कि कैसे वो अपने रिसोर्सेज को डेवलप कर सकें, कैसे वर्कलोड को अलग-अलग लोगों में बांट सकें और उसके लिए कैसे स्ट्रेटजीज बना सकें। उसके लिए हम डिसीजन मेकिंग मेथड्स यूज़ करते हैं। और सबसे आखिरी में आता है मॉडल। अब ना तुमने देखा होगा कोई बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनाते हैं तो उसके छोटे-छोटे छोटे-छोटे मॉडल्स बना के तैयार कर लेते हैं।
या आपने देखा होगा कि भाई अगर आपको किसी जगह पे देखना है कि एक शहर में अर्थक्वेक का क्या इफेक्ट, आप एक कॉलोनी बना रहे हो, जापान में बना रहे हो मान लो, तो आप देख सकते हो कि वहाँ पे कॉलोनी या जो बिल्डिंग आप बनाना चाह रहे हो उस पर अर्थक्वेक का क्या इफेक्ट होगा। तो आप क्या करोगे, आप एक प्लॉट लोगे, उस पर एक बिल्डिंग बुक कर बढ़ाओगे करीब दस साल में, उसके बाद वहाँ पे अर्थक्वेक आएगा तो ये बिल्डिंग में कितना रेयर एंड टेयर हुआ ये देखोगे क्या? नहीं। आप क्या करोगे, इस बिल्डिंग का एक मॉडल बनाओगे, उस मॉडल को एक टेबल पे रखोगे, फिर उस टेबल को हिलाओगे या फिर एक तरह से अर्थक्वेक को बनाओगे और फिर देखोगे कि इस पे क्या इफ़ेक्ट हो रहा है। तो यही मॉडल का मतलब है। आप जो भी हेल्थ सर्विस देना चाहते हो, प्रोग्राम बनाना चाहते हो, आप उसका पहले एक मॉडल बनाते हो और उसको देखते हो कि क्या उस पे हम जो करना चाहते हैं वो अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। तो मॉडल का मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि जो अलग-अलग फैक्टर्स एसोसिएटेड होते हैं ना अलग-अलग सिचुएशन में, आप ये देखते हो वो एक दूसरे के साथ कैसे एक दूसरे को इफ़ेक्ट करते हैं और क्या अच्छा या बुरा होता है, उसके लिए हम मॉडल का इस्तेमाल करते हैं, ना कि रियल में आपने बिल्डिंग खड़ी कर दी और फिर अर्थक्वेक में गिरा दिया। उससे अच्छा है कि आप एक मॉडल तैयार करो और फिर देखो कि अर्थक्वेक की वजह से वो गिरेगा कि नहीं, तब तक जब तक कि वो ऐसी बिल्डिंग ना बना लो आप मॉडल में कि जो अर्थक्वेक में ना गिरे, फिर उसको असलियत में बना दो, तो असलियत में अर्थक्वेक आएगा तो वो नहीं गिरेगी। इसीलिए हम मॉडल का इस्तेमाल करते हैं कि अलग-अलग फैक्टर्स आपस में कैसे सिचुएशंस में इंटरैक्ट करेंगे उनको चेक करने के लिए। ठीक है, तो ये होता है आपका मॉडल मेथड। ठीक, तो अगर हमको याद करना है क्वांटिटेटिव मेथड्स कितनी है, तो हमको पता है क्वांटिटेटिव मेथड्स जो हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्वांटिटेटिव मेथड्स टोटल जो हैं वो बारह हैं। अब ये बारह क्वांटिटेटिव मेथड्स को आप कैसे याद करोगे, तो आप इस निमोनिक के थ्रू याद कर सकते हो कि जो पीडब्ल्यूडी वाले थे ना, उन्होंने एक मॉडल हायर की, एकदम यूनिक मॉडल थी वो। ये मॉडल क्यों हायर की उन्होंने, कैसे है यूनिक थी ये, क्योंकि ये ना बाकी मॉडल्स के मुकाबले पाँच गुना महँगी थी। और ना इस मॉडल को हायर करते समय पीडब्ल्यूडी वालों ने तीन बार एनालिसिस किया कि इसी मॉडल को हम लें कि नहीं लें। तो कैसे याद करोगे, five times costly, three times analysed PWD model. ठीक, क्या इसका मतलब है? फाइव टाइम्स कॉस्टली मतलब पाँच कॉस्ट वाले आपके पास क्वांटिटेटिव मेथड में पाँच हैं। कॉस्ट वाले कौन कौन से पाँच हैं? Cost accounting, cost minimisation, cost utility, cost benefit and cost effective. तो पाँच आपके कॉस्ट वाले हो गए।
तो कॉस्ट के अलावा कौन-कौन से तीन एनालिसिस हैं? तो थ्री टाइम्स एनालिसिस इज तीन एनालिसिस वाले, तो input output analysis, system analysis, networkanalysis. तो तीन आपके पास एनालिसिस, कॉस्ट के अलावा तीन तरह के एनालिसिस हो गए आपके पास। फिर आता है पी डब्ल्यू डी, तो पी से क्या हो जाएगा? Planning, programming, budgeting system. W से क्या हो जाएगा? worksampling. डी से डिसीजन मेकिंग, और मॉडल तो मॉडल ही है, तो मॉडल से मॉडल, समझ गए। तो पाँच कॉस्ट वाले, तीन एनालिसिस वाले, पी से planning programming budgeting system, W से वर्क, डी से डिसीजन एंड एम से मॉडल। तो ऐसे भी आप क्वांटिटेटिव मेथड्स ऑफ मैनेजमेंट को याद कर सकते हो, क्योंकि इस पे अलग से आपको इन्यूमरेट पे भी सवाल आता है। ठीक, तो इतनी चीज़ें आपको managementmethods&techniques में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो मैनेजमेंट पे आपको अलग से वेरी शॉर्ट नोट आया हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए मैनेजमेंट को की डेफिनेशन की डेफिनेशन क्या होती है और बेसिक एक्टिविटीज़ क्या है। ये वाइवा में भी पूछा जाता है कि बेसिक एक्टिविटीज़ क्या है, ये आप बता दो। ठीक, अगर हम बिहेवियरल मेथड्स की बात करें तो इसमें ना अलग से शॉर्ट नोट आता है आपको थ्योरी में, तो थ्योरी में आपको शॉर्ट नोट अलग से आता है कि भाई बिहेवियरल साइंस बताओ। आपको वेरी शॉर्ट नोट आता है कि भाई इन्यूमरेट करो, तो आपको इन्यूमरेट करते भी आना चाहिए। अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे बोला जाता है कि भाई इन्यूमरेट करो बिहेवियरल साइंस क्या होती हैं। वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है कि कम्युनिकेशन रोड ब्लॉक्स का मतलब क्या होता है, और वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव का मतलब। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू आपको यही आया था कि भाई management methods of behavioural science के तहत कौन-कौन सी आती हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन भी आती है, पर्सनल भी आती है, कम्युनिकेशन भी आती है, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। तो ये एक एमसीक्यू मुझे मिला था बिहेवियरल साइंस पे कि ऑल एक्सेप्ट करके आया था, तो आपको पता होनी चाहिए। ठीक, उसके बाद आते हैं, ये तो आप याद करने के लिए इस तरह से याद कर सकते हो। क्वांटिटेटिव मेथड्स की बात करूँ तो क्वांटिटेटिव मेथड्स में सबसे पहली चीज़ तो अगर हम थ्योरी की बात करें तो सीधा-सीधा क्वेश्चन आ जाता है, शॉर्ट नोट आ जाता है कि क्वांटिटेटिव मेथड्स के बारे में बताओ, या वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है कि भाई इन्यूमरेट करो, तो थ्योरी में ये आ सकता है। वाइवा में आपको पूछ लिया जाता है कि भाई क्वांटिटेटिव मेथड्स को इन्यूमरेट करो, तो आपको पता होना चाहिए। और एमसीक्यू भी एक आया हुआ है वही कि ऑल क्वांटिटेटिव मेथड्स में ये सभी आती हैं, ऑल एक्सेप्ट, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी आती हैं, वो बारह नाम पता होने चाहिए।
costbenefitanalysis की बात करूं अगर मैं, तो costbenefitanalysis पे आपको अलग से शॉर्ट नोट कई बार आया हुआ है थ्योरी एग्जाम में। उसके अलावा अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो सीधे-सीधा आपसे बोल दिया जाता है भाई costbenefitanalysis को समझा दो, और वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है अप्रोचेस के नाम बता दो। ठीक, अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि भाई आ, किसके हिसाब से, तो मॉनेटरी टर्म्स में हम बताते हैं। आपको एमसीक्यू आया है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट किसका एग्जांपल है, आपको एमसीक्यू आया हुआ है कॉस्ट बेनिफिट को एनालाइज करने के लिए बेस्ट क्या है। ठीक, उसके बाद आता है costeffectiveanalysis. तो फिर वही है कि थ्योरी एग्जाम में आपको ये शॉर्ट नोट पे आ ही जाता है कि costeffectiveanalysis का मतलब समझाओ। अगर मैं वाइवा की बात करूं तो सीधा पूछा जाता है कैसे ये costbenefitanalysis से अलग है, तो नेचुरल यूनिट्स में होता है, मॉनेटरी टर्म्स में नहीं होता है। अगर मैं एमसीक्यूज़ की बात करूं तो एमसीक्यू आपको आया हुआ है कि भाई आ, इसका इंडिकेटर बेस्ट कौन सा होता है, तो क्वाली इसका इंडिकेटर होता है बेस्ट। उसके अलावा अगर आपको हेल्थ फील्ड में काम करना है तो मोस्ट प्रॉमिसिंग टूल कौन सा है, तो costeffectiveanalysis है। ये भी आपको एमसीक्यू आया है। उसके बाद इनपुट आउटपुट एनालिसिस की बात करें तो इसमें आपको वाइवा में पूछा जा सकता है कि भाई एफिशिएंसी और इफेक्टिविटी में फ़र्क बता दो, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक, उसके बाद हम बात करें अगर networkanalysis की, भाई साहब networkanalysis पे शॉर्ट नोट कई बार आया हुआ है, pert पे वेरी शॉर्ट नोट आया हुआ है, cpm या क्रिटिकल पाथवे पे भी वेरी शॉर्ट नोट आया हुआ है थ्योरी एग्जाम में, तो ये तो आपको बनना ही बनना ही बनना ही चाहिए। ठीक, अगर हम वाइवा की बात करें तो आपसे वाइवा में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है बताओ pert क्या होता है, बताओ cpm क्या होता है। और इनफैक्ट ना वाइवा में आपको क्या किया जाता है, एक आपको खाली कागज़ दे दिया जाता है और बोला जाता है चलो pert बना के दिखाओ और उसमें cpm बनाओ। तो ये आपको बताते आना चाहिए स्टेप्स के थ्रू कि भाई इतना समय इस में लगेगा, यहाँ पे आएगा, ये सारी चीज़ें आपको बनाते आना चाहिए, यानी कि आपको ये वाला फ्लो चार्ट बनाते आना चाहिए वाइवा के लिए। ठीक, उसके अलावा अगर मैं एमसीक्यूज़ की बात करूं तो एमसीक्यूज़ आपको इस पे भी आया है भाई networkanalysis पे कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन अगर आप करते हो तो क्या होता है, आपको networkanalysis से टाइम टेकन पता होता है। ये हम पहले भी देख चुके हैं कि कॉस्ट बेनिफिट को एनालाइज करने के लिए नेटवर्क बेस्ट होता है। आपको pert पे ये भी आया हुआ है कि किसके तहत आते हैं, नेटवर्क के तहत या cpm पे आया है कि किसके तहत, नेटवर्क के तहत आता है।
उसके अलावा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जब आप करते हो तो वो क्या होता है, तो that is pert. Longest path क्या होता है, दैट इज़ क्रिटिकल पाथ। उसके अलावा कैसे ये मदद करता है, तो इस पर भी एक एमसीक्यू आया हुआ है कि अगर क्रिटिकल पाथ ही डिले हो जाएगा तो पूरा प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कितने सारे एमसीक्यू सिर्फ networkanalysis पे आए हुए हैं, तो पता ही होना चाहिए। फिर आता है planning budgeting system, planning programming budgeting system. इस पे आपको वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है थ्योरी एग्जाम में, तो पता होना चाहिए। उसके अलावा आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है कि भाई ज़ीरो बजट अप्रोच क्या होती है, ये बता दो। एमसीक्यू भी एक आया हुआ है कि भाई प्रीवियस बजट पे जिसका डेटा डिपेंड करता है वो कौन सा होता है, तो ज़ीरो बजट अप्रोच या planning programming budgeting system. Worksampling की बात करें अगर हम, तो worksampling वाइवा में ज़रूर पूछ लिया जाता है। एग्जाम्पल बता दो तो आप ये एग्जाम्पल बता सकते हो नर्सिंग स्टाफ वाला। एमसीक्यू एक आ चुका है कि भाई अगर आप इंडिविजुअल का जो वर्क है उसको अलग-अलग तरह से रिकॉर्ड कर स-, करते हो अलग-अलग इंटरवल में, तो वो क्या होता है, दैट इज़ worksampling. और ये जो नर्सिंग स्टाफ वाला हमने एग्जाम्पल देखा था वो भी एक एमसीक्यू आया हुआ है। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको managementmethods&techniques में पता ही होनी चाहिए। Thank you.